आजकल invisible braces "' इतने invisible» हैं, कि मेरे दोस्तों के पास, कुछ ऐसे adult patients हैं जिनकी वाइ-व, अपना dental braces करवा रही है invisible braces यूज के लाएव, उनके husband को पदा भी नही है, उनके braces चल रही है नमस्कार parents, मैं हूं Dr. indicesाब्शापती, यह इस तरह के इन्विजिबल ब्रेसिस हैं, आप दातों पे इनके अपने नाप से बने वे बनवाएंगे, तो एक फुटूर खड़े आदमे को पता भी नहीं चलता है कि यह ब्रेसिस लगे वे हैं, यह कुछ प्लेट्स होती हैं, और आज इस वीडियो में अपन बात करते है कि अगर आप इन्विजिबल ब्रेसिस के लिए जा रहे हैं, तो आपको किन बातों का इनकी केर कैसी रखनी और किन बातों का ध्यान रखना है, नमबर वन, ध्यान रखी यह ब्रेसिस उतारे जाते हैं, आपको खाना खाके इनको उतार के खाना खाना होता है, तो लगबग यह केस में ही रहे, जेब में ना रखें, टेबल के कोने पे ना रखें, इस पे कुछ अंटूर्ड फोर्ष लगता है, तो यह प्लास्टिक और अगर इसका शेप चेंज हो जाएगा, तो यह प्लेट आपके दान्त में फिट नहीं होगी. पॉइंट नमबर दूसरा, जब भी आप दान्तों को ब्रश से साफ करेंगे, इन अलाइनर्स के लिए भी आप एक अलग से सॉफ्ट ब्रश लेंगे, और उसके अगर आपको टूथपेस लगाना है, तो नौन वाइटनिंग वाली टूथपेस लेंगे, ताकि उसमें केमिकल कम रहें और प्लास्टिक को नुक्सान कम पहुँचे, तो ध्यान रखें, आप इसको जितना साफ रखेंगे, कंपनी कंपनी पर डिपेंड करता है, एक अलाइनर लगबा आपको साथ से चौदा दिन पहनना होता है, अगर आपका दान पे रुका हुआ खाना उस अलाइनर को लगेगा बार बार, तो दान पीला पड़ सकता है, और दो मूँ में से बद्बू आनी और स्टार्ट हो सकती है, तो इन अलाइनर को भी ब्रश वें आपको बिल्कुल साफ रखना है, नमबर तीन, ध्यान रखें, कंपनी ये बोलती है, बहुत हाई कॉलिटी, बायो कॉमपाटिबल प्लास्टिक है, पर ध्यान रखें, ये प्लास्टिक है, ये गरम टेम्परेचर को या ज्यादा हाईर टेम्परेचर को नहीं से सकता, इसको पी के आपको गर्मा गर्म चाय कॉफी नहीं पीनी है कार के डेशबोर्ड में नहीं छोड़ना है क्यूंकि यह प्लास्टिक है और थोड़ा सा भी अगर गर्मी या एक्स्टीम ठंडे की वज़़ा से मुड़ गया तो यह वापिस दातों में फिट नहीं होगा चौथा ध्यान रखें कि आप दिन दे जित्ती बार भी खाना खा रहें इसको उतार के ही खाएं हाँ कई बार अमर्जेंसी में आपको खाना पड़ सकता है पर ध्यान रखें अगर आपके खाने में कोई सक्ती चीज आ गई और उसने प्लेट जोर से जोर लगा दिया और उसक पाँचवा पॉइंट जो आपको ध्यान रखना है देखिए ये aligners होते हैं ये set होता है जो कि आपको time to time change करना होता है किसी के 20 aligner का treatment होता है 40-60 ऐसे number आपके कितने दान तेड़े मेड़े उस पेड़े बन करता है कि आपको कितने aligner पहनने है हर aligner की एक अलग fit होती है आप आपको company द्वारा एक chew करने का chew ही दिया जाता है जो कि आपको नया aligner पहनने के पाँचव करके उसको पूरा fit करना पड़ता है कई बार ऐसा होता है कि आप हर aligner chain में dentist के पास नहीं जा सकते हैं अगर आपको दूसरे aligner में थोड़ा सा भी आपको लगे कि मैंने aligner change किया और यह थोड़ा सा भी fit नहीं हो रहा है तो प्लीज उस चीज को और डिले नहीं करें विकाज अगर तीसरे नंबर का aligner थोड़ा कम fit होगा चो चौथा और ज्यादा कम fit होगा और पांचवा शायद पूरा fit नहीं होगा इसे होगा कि आप एकदम से dentist के पास जाएंगे कि देख आपसे फास्ट ट्रीटमेंट होता है और आपको भी ध्यान रगना है कि अगर किसी भी aligner में छोटा सा भी fit का issue आ रहा है तो आप तुरहन प्रवाब से उसको dentist को दिखाएंगे invisible braces, aligners, invisiline इस related आपका और भी कोई doubt है तो आप उपर दिये हुए email id पे मुझे संपर कर सकते हैं या पे नीचे दिये comment section पे लिख सकते हैं मैं आपके सवाल का जवाब जरूर दूँगा Thank you